तो Hikvision ने फाइनली अपने color Night Vision के जो सस्ते मॉडल है, जो सस्ते वेरिएंट है, उसको बंद कर दिया है। अगर कोई आपको उस मॉडल के कैमरे सेल करता है तो समझ लीजिएगा आउटडेटेड मॉडल है, उसे आप परचेज ना करें। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपको आउटडेटेड कैमरे दे दिए जाएंगे जहां पर आप फंस सकते हैं। तो मैं पहले आपको बताता हूं पहले कौन सा मॉडल आता था, नया कौन सा आया है, उसमें क्या क्या फीचर्स है, क्या स्पेसिफिकेशन है, आपके लिए कितना बेहतरीन है। शुरू करते हैं इस वीडियो को। security वाला चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर भी मैं बेहतरीन वीडियो लाता हूं। और हाँ, ezviz के जो टॉप कैमरे हैं जो 2023 में लॉन्च हुए, battery inbuilt camera, H8 Pro camera, C6 camera, सारे ऑनलाइन मिलना शुरू हो गए हैं। डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक दे दिया, आपको परचेज करना है तो वहां पर जाकर परचेज कर सकते हैं। शुरू करते हैं इस वीडियो को। पहले D S dash two C D one zero two seven, one zero two seven यानी कि आपका two M P one zero four seven यानी four M P G O dash L आता था। ये आपका कलर व्यू लाइट मोड में आता था, सिंगल लाइन में आता था। ये IP camera है, लेकिन इसमें चेंजेस क्या हुआ, सब कुछ सेम है, बस जियो के जगह G two dash L U F आ गया है। किसी में आपको एल मिलेगा, किसी में एल यू एफ मिलेगा, क्या है वो मैं आगे बताऊंगा। इसी में आपको फोर एम पी का मॉडल नंबर है D S dash two C D one zero four seven G two dash L U F. ये अलग चीज़ें लॉन्च हुई हैं और इसमें मोशन डिटेक्शन 2.0 डाला गया है। क्या क्या चीज़ें हैं इस कैमरे में, क्या फीचर्स हैं, आपके लिए कितना फायदेमंद है, चलिए समझते हैं। सबसे पहले एल, एल यानी color Night Vision. जो लोग नए हैं इस लाइन में समझ लीजिए, एल मतलब color Night Vision, you मतलब ऑडियो इनबिल्ट और एफ यानी कि इसमें रीसेट की है, रीसेट बटन जो नॉमिनल आपको सिंगल लाइन में नहीं मिलते हैं, डबल लाइन में मिलते हैं, काफ़ी कॉस्टली होता है। अब हार्डवेयर में देखिए इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। पहले आपको मेटल बॉडी मिलता था, मेटल में क्या मिलता था वो तो पता भी नहीं चलता किसी को, बस मेटल और प्लास्टिक ही समझते हैं। ये aluminium alloy body, aluminium alloy body आप समझ लीजिए। अब बाइक आप देखते हो, बाइक में जो एलॉय व्हील होता है जिस धातु से बनता है उसी को इसमें यूज़ किया गया है, तो वो काफ़ी बढ़िया होता है और उससे कैमरा लॉन्ग लास्टिंग चलता है। माइक्रो एसडी कार्ड सपोर्ट करेंगे अप टू दो सौ छप्पन जी बी आप इसमें लगा सकते हो, ये बहुत ज़रूरी है। सिंगल लाइन में ये चीज़ दी हुई है। ए एन आर टेक्नोलॉजी भी है। अगर मान लेते हैं कि आपका एन वी आर ख़राब हो जाएगा, अगर आपने माइक्रो एस डी कार्ड लगा कर रखा है तो उस पर रिकॉर्ड होने लगेगी, जिससे रिकॉर्डिंग आपका लॉस नहीं होगा। इंपॉर्टेंट फीचर्स है ये ए एन आर टेक्नोलॉजी जो आपको यहाँ पर काम देगा। I P sixty seven है, इंग्रेज प्रोटेक्शन I P sixty seven है, पहले I P sixty six मिलता था, I P sixty seven है। Night Vision है थर्टी मीटर्स का, तीस मीटर्स तक आप Night Vision देख सकते हैं। अलग अलग लेंस लीजिएगा तो वो आपको एक अलग चीज़ें मिलेगी। W D R wide dynamic range आपको फोर एम पी में मिलते हैं, टू एम पी लेते हैं तो इसमें आपको डी डब्ल्यू डी आर ही मिलता है। ये चीज़ें सेम है, पहले भी यही ऐसे ही था, लेकिन हाँ डब्ल्यू डी आर नहीं था। आपको याद होगा एक आई यू एफ करके मॉडल लॉन्च हुआ था सिंगल लाइन में ही, कुछ उसी के फीचर्स को इसमें ऐड किया गया है। वीडियो आप देख लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
तो अब यहाँ पर क्या है कि ये हार्डवेयर फीचर्स तो समझ में आ गया, लेकिन सॉफ्टवेयर फीचर्स क्या है? सॉफ्टवेयर के फीचर्स मैं आपको बताता हूँ। B L C, H L C, three D D N R है, रोटेट मोड है, आप इसको रोटेट कर सकते हो। 4 प्रोग्रामेबल प्राइवेसी मास्क है, 4 एरिया में आप प्राइवेसी मास्क सिलेक्ट कर सकते हो। मोशन डिटेक्शन 2.0 है, क्योंकि जी जीरो की जगह यहाँ पे जी टू आ गया तो 2.0 है। इसके अलावा video tempering, anti bending 50 hertz से 60 हर्ट्ज, मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो लाइनिंग आता है वो प्रॉब्लम सॉल्व यहाँ से होता है। आपको ये ऑप्शन होना चाहिए आपके कैमरे में, अगर नहीं है तो वो लाइनिंग आती रहेंगी। इस कारण से दिया हुआ है H point two six five video comparison दिया हुआ है, जो लगभग आपको सभी कैमरे में देखने को मिल ही रहे होंगे। R O I one fixed region, एक ही एरिया में आप आर ओ आई सेट कर सकते हो, यानी कि जिस एरिया को आपने सेट किया वहां पर हाई बैंडविड्थ पे रिकॉर्ड होगा, बाकी आपको कम बैंडविड्थ पे रिकॉर्ड होगा। तो आर ओ आई फीचर्स आप यूज कर सकते हो इस कैमरे में। तो ये कुछ अलग तरीके से लॉन्च किया गया, इसका शेप आप देख सकते हो, मैं पिक्चर यहाँ पर मैंने डाल दिया, इस तरीके का शेप है। हालांकि Hikvision प्रोडक्ट प्रोवाइड नहीं करते अनबॉक्सिंग के लिए, आप बना दो, बनाओ बनाओ, ना बनाओ ना बनाओ, ऐसा कुछ है तो आप कभी ये मत समझिएगा। आप लोग बार बार कमेंट मारते हो कि ऐसा है वैसा है, तो मैं आपको क्लियरली बता देना चाहता हूँ, Hikvision ने मुझे एक रुपये आज तक भी नहीं दिया। मैं Hikvision का फैक्ट्री में गया, वहाँ भी मुझे एक रुपये नहीं मिला है। आप पूछ सकते हो Hikvision से, जो चाहिए वो प्रूफ आप ले लीजिए। Hikvision से मैंने एक रुपये भी नहीं लिया। फैक्ट्री टूर गया, वहाँ पर उनके वीडियो डाले, उनके वीडियो को मैंने चैनल पर डाला है और बस उतना ही है। बाकी Hikvision का काम मैं करता हूँ, Hikvision के बारे में मुझे ज़्यादा नॉलेज है तो मैं उससे रिलेटेड वीडियोज़ ज़्यादा बनाता हूँ। बट आज तक Hikvision एक भी प्रोडक्ट मुझे नहीं दी है, एक पेन के अलावा कुछ अलग सी चीज़ें जो मैं आपको दिखा सकूँ, मैं बता सकूँ कि हाँ ये कैमरा है, इसका अनबॉक्सिंग है। तो Hikvision प्रमाण नहीं देती है प्रोडक्ट, बहुत बड़ी कंपनी है, उनके वीडियो लोग ऑटोमेटिकली बनाते हैं। तो ये है कहानी, तो इस चीज़ को आप समझ लीजिए। उम्मीद करता हूँ कि ये अपडेट आपको पसंद आया होगा। इस कैमरे को आप जब भी परचेज करेंगे तो ये ध्यान में जरूर रखिएगा, पुराना मॉडल क्या था, नया मॉडल क्या था, क्या चीज़ें आपके लिए बेहतरीन है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। security वाला चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वाईफाई security को सब्सक्राइब आपने किया ही है, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा जाते जाते। धन्यवाद।